साथ मेहमान के रूप में फिर से जुड़े हुए हैं हनीफ हांसलोत, मूल निवासी संघ के प्रदेश अध्यक्ष गुजरात। आप अपनी बात रख रहे हैं, तो सर संदेश दें, क्या कहना चाह रहे हैं आप?
जी।
जी बताएं।
भारत के बहुसंख्यक मूल निवासी राज समूह को मैं ये कहना चाहता हूं और मेरी ये है कि जिस तरीके से दुनिया के सारे देश अपने संविधान से चलते हैं, ये एक पूरी मान्यता होती है समाज जीवन में और भारत का भी एक संविधान है
जी जी। जी,
और ये संविधान दुनिया के बहुत सारे देशों के संविधान से बढ़कर है। एक महान संविधान है जिसमें देश के विभिन्न विभिन्न समुदायों के, हर प्रदेश के, हर भाषा के लोगों के उत्थान के लिए, उसकी प्रगति के लिए, उसके सुखी जीवन के लिए पूरे प्रावधान किए गए हैं
जी।
लेकिन दुर्भाग्य से हमारी सरकारें इसके ऊपर अमल नहीं करती, क्योंकि उसके अंदर समर्पण की भावना नहीं है तो हमें संविधान के साथ समर्पित हो ऐसी भावना वाली सरकारें देश में लानी है और ये सरकारें लाने के लिए हमें समाज को संविधान के प्रति बेदार, चेतक और जागरूक बनाना पड़ेगा समाज के अंदर में संविधान का हमें इतना प्रचार प्रसार करना पड़ेगा और संविधान के प्रति देश के लोगों को, खास करके बहुसंख्यक मूल निवासियों को हमें जागरूक बनाना पड़ेगा, उनको संविधान की जो जवाबदेही है उससे अवगत कराना पड़ेगा और समाज में वो चाहत उभी करनी पड़ेगी, खड़ी खड़ी करनी पड़ेगी जो ऐसी चाहत हो कि देश में संविधान के समर्पित लोगों की सरकार बने।
जी जी। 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 जी।
जब तक हम ये चाहत नहीं खड़ी खड़ी कर पाएंगे तब तक हमें अपनी समस्याओं की समाधान करने वाली सरकारें नहीं मिल पाएगी और Mulniwasi Sangh ये चाहत खड़ी करने का काम कर रहा है, इसलिए मेरी अपील है कि आप Mulniwasi Sangh से जुड़े जुड़े रहिए और इसके आंदोलन को आगे बढ़ाइए।
जी। जी।
जय भीम, जय मूल निवासी, जय संविधान।
धन्यवाद सर, आपने एक मूल निवासी समाज को और मुस्लिम समाज को ऐसा अपील किया कि जो भी साथी मूल निवासी आंदोलन को समझ रहे हैं। S T, S C, O B C और कन्वर्टेड माइनॉरिटी इस देश का मूल निवासी है, ये डीएनए के आधार पे साबित हो चुका है। और Mulniwasi Sangh S T, S C, O B C और कन्वर्टेड माइनॉरिटी के लिए संविधान के परक जानकारी के लिए और संविधान के तहत शासन सत्ता के लिए लाभ देना चाहती है। इसके लिए Mulniwasi Sangh से जुड़ने की अपील है। माननीय हनीफ सर, मैं जानना चाहता हूं कि भारत के मुसलमान जो है भारत को भारत न कह के हिंदुस्तान कहते हैं, तो इसके ऊपर आपका क्या कमेंट है?
मैं इसका विरोधी हूं, क्योंकि मुसलमान ये शब्द जानबूझ के इस्तेमाल नहीं करता, ये तो सब जानते हैं लेकिन अनजाने में वो शत्रु की मदद कर रहे हैं।
जी। जी। जी।
और जब से Mulniwasi Sangh के अंदर में इस बात की चर्चा शुरू हुई है, मुसलमानों के अंदर में काफी बदलाव आ रहा है और ये समझ बन रही है कि हिंदुस्तान शब्द से हमें नुकसान हो रहा है, देश के मूल निवासियों को नुकसान हो रहा है और शत्रु को फायदा हो रहा है।
जी। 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 जी।
मैं ज्यादातर मानता हूं कि उर्दू भाषी लोग इस शब्द का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं।
जी।
और मेरा ये तजुर्बा भी है कि देश के अलग अलग स्टेट का मुसलमान जब अपनी लैंग्वेज में बात करता है तब वो ज्यादातर भारत ही बोलता है, लेकिन जब उसे उर्दू भाषा में बोलने का कहा जाता है या हिंदी में बोलने को कहा जाता है, तब ये हिंदुस्तान शब्द अनजाने में इस्तेमाल कर, कर लेता है।
जी।
ये नहीं होना चाहिए।
जी। जी। तो इसके लिए जैसा कि आपने कहा कि ये गलत है, तो ये मुस्लिम भाइयों में आपने आपको क्या संदेश देना है कि मुस्लिम भाई इसको ऐसा ना करे?
बिल्कुल, मैं चाहूंगा कि सबसे पहली बात तो मैं फिर वापस संविधान के ऊपर ही आता हूँ। जब संविधान में देश का जो नाम तय किया गया, किया गया है, तो हमें संविधान के प्रति समर्पित रहते हुए उसी नाम से देश का नाम लिखना है और बोलना है, यानी भारत।
जी। जी। जी।
ये तो पहले हमारी संविधानी फर्ज है संविधान के हिसाब से।
जी। जी, जी।
और दूसरी बात यह है
जी।
कि हिंदुस्तान बोलने से जो दुश्मन का एक षड्यंत्र है कि हिंदू राष्ट्र के नाम पर वो ब्राह्मण राष्ट्र बनाना चाहता है, हिंदू शाही के नाम पे वो ब्राह्मण शाही चलाना चाहता है।
जी। जी।
तो अगर हम बार बार हिंदुस्तान शब्द का इस्तेमाल करेंगे तो ये उसके पाले में जा रहा है। ये शब्द हम कहीं ना कहीं ये प्रतीत कराएंगे कि ये जो देश है वो हिंदुओं का है।
जी। जी।
और हिंदू शब्द देश के मूल निवासियों को फांसने का एक जाल है, तो हम इस जाल को मजबूती प्रदान कर रहे हैं।
जी।
तो मुसलमानों को चाहिए कि सबसे पहले तो संविधान की फर्ज समझते हुए भारत शब्द का इस्तेमाल करें, और दूसरी बात यह है कि वो अगर खुद को हिंदू राष्ट्र का नागरिक में शामिल होना नहीं चाहते, देश को अगर हिंदू राष्ट्र बनाना नहीं चाहते, तो उनको तो सबसे अधिक इस शब्द का से चिढ़ होनी चाहिए, सबसे अधिक उनका ही विरोध होना चाहिए।
जी। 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 हम्म हम्म। जी।
लेकिन दुर्भाग्य से जागृति के अभाव में मुसलमानों में ये प्रखर विरोध नहीं दिख रहा है। इसको मैं मुसलमानों के जो जागृति का अभाव है वही मानूंगा।
जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। तो ये Mulniwasi Sangh, चूंकि आप प्रदेश अध्यक्ष है और Mulniwasi Sangh मुस्लिम को भी Mulniwasi Sangh में भागीदारी मिली है, जैसे कि आप प्रदेश अध्यक्ष है, इरशादुल हक साहब केंद्रीय कार्यकारिणी में है, तो इसके माध्यम से आ, आ, मुस्लिम समुदाय को आपने Mulniwasi Sangh कॉन्सेप्ट में बताने का जो तरीका है, वो आ, तरीका से आप उसको जा करके लोगों को जोड़ने का काम कर रहे हैं, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।
और ये डीएनए के आधार पर मूल निवासी कॉन्सेप्ट जो Jyotiba Phule साहब ने दिया था, तो ये और Jyotiba Phule साहब का जो सहयोग फातिमा शेख ने किया था, तो ये हमारा आपका पुराना नाता है, मूल निवासी साथियों का पुराना नाता है।
जी। जी।
तो उसी के तहत चूंकि कार्यक्रम हम लोगों का लाइव डिबेट शो अभी चल रहा है, तो इस पे आप भारत के मुसलमानों को एक बार अंतिम संदेश क्या देना चाहते हैं कि क्यों जुड़े Mulniwasi Sangh से?
जी। सबसे पहले मैं ये बात क्लियर करना चाहता हूं
जी।
कि मुसलमानों को इस कॉन्सेप्ट के साथ इसलिए जुड़ना है कि ये कॉन्सेप्ट जो है देश के प्रति सबसे अधिक वफादारी का कॉन्सेप्ट है।
कैमरा आपका नीचे जी। जी, कैमरा सीधे कीजिए थोड़ा।
मैं ये मैं प्रामाणिकता पूर्वक ये मानता हूं
मोबाइल मोबाइल कैमरा। जी।
कि सबसे ब, सबसे बड़ा देश प्रेमी वही हो सकता है जो देश का मूल निवासी हो सकता है।
जी। जी।
तो देश प्रेम के जो तकाजे हैं उसके आधार पर भी हम तमाम को और खास करके मुसलमानों को मूल निवासी कॉन्सेप्ट को अपनाना चाहिए।
जी।
और मुसलमानों के ऊपर और सारे देश के S C S T OBC सहित तमाम मूल निवासियों के ऊपर जो गुलामी है वो विदेशियों की गुलामी है। हमारे ऊपर जो नियंत्रण कर रहे हैं वो विदेशी कर रहे हैं। तो कोई भी देश प्रेमी अपने ऊपर विदेशी की जो गुलामी है उसको बर्दाश्त नहीं कर सकता।
जी।
और इस गुलामी के सामने जंग छेड़नी पड़ेगी, जंग करनी पड़ेगी और ये जंग तब तक जारी रहना चाहिए जब तक गुलामी समाप्त न हो जाए।
बिल्कुल।
और सबसे बेहतर तरीका इस गुलामी को खत्म करने का मूल निवासी आइडियोलॉजी है, मूल निवासी संकल्पना है।
जी।
और इस संकल्पना को साकार करने के लिए आपको मूल निवासी आंदोलन में जुड़ना पड़ेगा और मूल निवासी आंदोलन में जुड़ने के लिए आपको Mulniwasi Sangh से अपना नाता जोड़ना पड़ेगा।
बहुत सही, बहुत सही। तो इसी अंतिम अपील के साथ कि भारत के मुस्लिम मुस्लिम साथी एस टी एस सी ओबीसी को अपना भाई समझे और Mulniwasi Sangh को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में, चूंकि अभी ऑनलाइन सदस्यता भी आ गई है, तो ऑनलाइन सदस्यता सभी लोगों से आप गूगल फॉर्म में कराते रहिए और उस ऑनलाइन सदस्यता को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में Mulniwasi Sangh के लोग सदस्य बने, इसके लिए आप अपना प्रदेश देखिए। उसके लिए पूरे भारत के मुसलमानों का एक बार फिर अपील करते हुए कि Mulniwasi Sangh का साथ दें और मूल निवासी संकल्पना को समझकर मूल निवासी आंदोलन में भाग लें। आज का सर यही कार्यक्रम हम इसको समाप्त करते हैं। जय भीम, जय मूल निवासी।
जय मूल निवासी।